आव वीडियो पसंद आवे तो लाइक अने सेर करो जो सब्सक्राइब ना करियो होई तो जरूर सब्सक्राइब करो अने बेल आइकों डबाओ बोलिये स्वामी नाराइण भगवान की वाला भक्त जनो स्वामी नाराइण मंदीर मोटावरा छामा बिराजित भगवान श्री स्वामी नाराइण नो पंचापती महोत सवापड़े उज्वीरे आछिये महान कलाकार सुशिल बावेजाजी ने आज हमको भजन संधिया में गुलतान किया ए भजन संधिया आपको कुछ हुआ हो या नहुआ हो मेरा रदय तो भगवान के प्यार में भर गया था एक बार मेरी भजन संधिया सार्थक हो गई ये भजन संध्या मंदिर में बिराजीत भगवान स्वामी नाराण के चरण में हम समर्पित करते हैं आप लोगों ने डाइरा तो बहुत सुना होगा किन्तु ए सुशिल बावेजाजी जो हैने वो गाते है उनको अपनी कला का कोई अभिमान नहीं है वो हर बार अपने गुरु को याद करते हैं गुरु यहाँ उपस्थित नहीं है तो भी याद करते हैं कि जो कुछ है वो सब मेरी गुरु की कृपास है मैंने उनकी चोईस इसलिए की है कि जो भक्ती वाला आदमी होता है वही प्रभु के नजदिक होता है चाहे भक्ती प्रभु भक्ती हो या गुरु भक्ती हो या मातरु पित्रु भक्ती हो या देश भक्ती हो जिसके रदई में भक्ती बरी हुई है, वही आदमी जिवन जिना जानता है, बाकी का जिवन तो पत्थर के समान ब्यतित हो जाता है जो भरा नहीं है भावो से, बहती जिसमें रसदार नहीं, वो रदई नहीं पत्थर है, जिसमें प्रभु का प्यार नहीं और इसलिए, आज जो हमने भजन जंदिया की, भगवान स्वामी नारण मोटा वराच्छा मंदिर में जो बिराजी थे, उनकी प्रसंता के लिए की ए पंचावदी महोच्छव, इसलिए हम मना रहे हैं भगवान की प्रसंता के लिए और मेरा एक आशे है, हमने जो एसे ती संस्था की स्थापना की है, एस संस्था के द्वारा अनिक एसे कलाकारों की कलावों को उजागर करना और हमारी भारत्य संस्कृति का प्रोथ्साहन करना आ एसे ती संस्था छेने भाई, मारी एवी भावना छे, कि जे आपड़ी भारत्य संस्कृतियों, आपड़ी जे भारत्य कलावों पोप गाना वागता वें, तो कुछिरा भहता वें यहु लागे, और शास्त्रिय संगीत वागत वें, तो आत्मा परमात्मा अरे जोडातो वें यहु लागे बस मालपा आत्मा वोवो जोई जो पत्थर बनी ग्योवई राग द्वेश्मा तो यहमा कोई जणजणात ठाती न थी जिनिगीनी मजा भाव मार है अनि जे आपड़ी भार्ती संस्कृती, आपड़ू हिंदुस्तानी संगीत, आपड़ू शास्त्रिय संगीत, आपड़ी शास्त्रियों जेकई चीजों शे यहने उजागर करवी कि आपड़ी बहु मोटी फरज शे अनि इटला माटे आ सद्धाम एसेटी द्वारा जे हुँ संस्थापीट करी रहे हो छोने एस सद्धाम मा एक सुंदर मजानू गुरुकुल बन शे अनि मारियेवी तमन्ना शे कि एमा एवा सारा सारा आर्टिस्ट विद्यार्थियों कलाकार थे इन बार आवे और बारतनू नाम रोशन करे केवल पुस्तक्या अगनान वाला विद्यार्थियों मारे नजी करवा प्रेक्टिकल नोलेज वाला विद्यार्थियों ठावा जोई उबी में भी संस्कुरु स्टडी करी छे, में पेला संस्कुरु स्टडी करीन पछी एक्जाम एमे नी आपेली, जारे मारे एमे ना पेपर करनाटक ओपन युनिवर्सिटी मा चालता था, उब कोई शिक्षक पासे एक पन सब्जेक त्यारे बणुआ नो तो ग्यो, पेला धामनो मारो संकल्प, एमा थी कोई सारा भगवद भगतो बार निकले, एमा थी कोई देश भगतो बार निकले, एमा थी कोई संगितना सारा कलाकारो निकले, एमा थी कोई सारा देश भगत नियतावो पन निकले, एमा थी सारा सारा रतनो बार्यावे, बालको मा होई तो मुपीव घणूप बदू देश विदेश नू थोड़ू थोड़ू नोलेज जानू छो, पन ज्या सुधी मारू मार्किंग छे, आपड़ा भारत देश निहारे दुनियामा कोई देश आवे, आपड़ी संस्कृती निहारे कोई संस्कृती आवे नहीं, पन वात येटली छे कि साधू संत और आपड़ी बदानी फरज छे कि आपड़ी संस्कृती ने आपड़े जालवे, ओ गणिवार्तम ने कव छो, के तमे देश विदेश जावे शो, ने तरत तमे शुष, कोट पेरीन जावे शो, के ये लोको कोट पेरे अपड़े कोट पेरीन जावे, अमे तो कि आना दोत्यम जाईश, तो गोरिया अमारे जिया सेल्फी लेवा आवेश, अमारे जिया सेल्फी लेवानो या अज लावे, या म दोड़तो पेरमे जिया सेल्फी लाव, आपड़ी संस्कृती ने बुल भी नहीं, आ महाभारत ने कथा, आज दिवस सुथी लोकोये महाभारत ने आम आभडशेट लागतो एनियम छेटू राख्यू आ महाभारत मा किटला रतनो भर्याशे आमा केवी सुन्दर सुन्दर कथाओ लखाणी छे एना थी लोको वंचीत रहिया व्यास प्रभुये महाभारत ने पाच मा वेदनो भीरोदापू अने भारत नी जन्ताए इमाहाभारत ने कोई दिखोल्यू नहीं भाई आ महाभारत मनेने तमने जीवन जीऊता शिक्वाडे सुन्दर मजानी महाभारत नी कथा चाली रहिशे अपड़े बदा वन परवनी कथा त्यारे साम्बली रहा छे पांच पांडवो वनवाशी नो वेशलै अने वनमा चाल्या छे साथे ब्रामनों छे, खावानों मलतू नथी समय बोव विपरीट छे, युदिष्ठी राजा मुझाना छे यहोवे शू करू अने ए समय त्या शोवनक मुणी आएवा छे अने शोवनक मुणी युदिष्ठी राजा नेटलू कहिो कि चिंता करो मा हरेक वाद ए तप्थी सीध थाई जे आ कड़ा छे ने इभी तप्थी सीध थाई जे तपस्चरिया जोए अमारा तबला वगाडनारा साद्धो ने हुंकव खाली पाठ लिवा थी विद्या नथी आवडती गूरू प्रुपा थी विद्या आवे आजे स्कुलो मा श्यो थाई शे फीदेईन पनवा जाऊ अने पाच्चु वह युआऊ एक विद्यार्थी ने शिक्षक है कि दू के गजेडा जेवा आम लेशन करिन न थी आए वो आजे ही के आम चोकरो ट्यूशन मा जातो तो थीदेईन ट्यूशन मा जातो तो अटले ट्यूशन ना शिक्षक है ने टलू कि दू गदेड आजे वाएके आजे ओम वर्वक करिन नो आए हो अन्ति आर शोक्र हो अए टलू कि अतसरं न्यूल क sigu मरा कराई सायग लोग लेग लुग लेग लुटु लग लिए पुम मिल ल मिलं ऑरतर्या बशेदे शचार्टत शाल कर्व Risk करेज ल लाखेख सर्बीत '' तो येवो विद्वान नो मले पने इने साधू संथ अने ब्राह्मनों ना छोकराने फ्री वोपमा बनाएवा जा इने कोई दीविस कोई पासे फीन अथ लिदी अनि इटला माटे महारितमने केवू छे आजे कि युदिष्ठीर राजाने शवनक मुनिये कहिऊ के तपथी विद्या सीध थाई छे अनि पछे युदिष्ठीर राजा तपस्चरिया करवा लगया अनि त्यारे सुरिय नारायने प्रगट थया छे आनि सुरीय नाराणे एक अक्षै पात्र योदिष्ठीर राजाने आयपो शे। योदिष्ठीर राजाने एउ तब हटू के सुरीय नाराणे प्रसंत थै। सुरीय नाराणे आयवा शो भाई। आमची आवे शे शे। आम आपन हुँँ खबर नौ एम। रुशी मुनी केछे दोम्य मुनी एमनेम कहयो के राजा योदिष्ठीर जो तारे सिद्धी प्राप्त करवी होई तो तप करे दोम्य मुनी योदिष्ठीर राजा ने तप करवानी प्रेरणा करे योदिष्ठीर राजा ये तप कर्यो अने त्यारे तरत सुरिय नारैन हाजर स्विकार शे जे अक्षै पात्र नी वात येवी हती कि बार वर सुधी आ अक्षै पात्र माथी अनाज निकल शे चतूर विद चारेई प्रकार नुँ अन भक्ष बोज्य लेहिय चोस्य चार प्रकार नुँ अन आ पात्र माथी निकल शे युदिष्थिर राजा ने सुर्य नारण केछे कि तमारा बार वरसना वनवासमा आ अन निकल शे पन एक कंडिशन रेशे कि द्रोपदी जम शे पच्छी एमा थी अन नही निकले ज्या सुधी द्रोपदी नही जमीले त्या सुधी अन निकल शे अने पच्छी तो युदिष्थिर राजा ने कोई मेमान आवे अतिथी आवे जमाडवा होई खाली संकल्प करे ज्यो संकल्प करे एव तरत पात्र माथी अनाज निकले काच्छू सिद्धू लावानु ने गेस नी जरूर ने कोई पन प्रकारना वासन नी जरूर ने संकल्प करें त्या अनाज मालपाची बारू निकले युदिष्टी राजा ये पेलो संकल्प करयोक मोत्या लाडू हाजर थाओ हाम जो है सिद्धा मोत्या लाडू कि मोत्या लाडू हाजर थाओ अटले मोत्या लाडू हाजर वली कोई मेमान आवे नियम केक मारे पेंडा खावा चे युदिष्टि इखाली संकल्पकर एक पेंडा आजर थाओ। तम्हाम पात्र जो क्यों अक्षई पात्र शुर्यनारण ने दियो तम तर वांदो ने। दाबोने यह आपणा हमा के वांदोँ हुआ। तम्हारू दिद्ये लूजे बदूए। तम्हारू दिद्ये लुट तमने देव मामर वांदो हुँ भाई। अने पछी युदिष्टि राजय है वली संकल्पकर्यों मगजना लाडू आजर थाओ। मेर छोफिजिनकन लाड़ाया इकोन देहो सुरियन आर ना पड़ है अलोल वेडिय ओलोल वेडियर उण्ड़ोर युधिषिति महराथ तमे ओलोल सोकरें दीयो हैएविशार बोवहारी मारी कथा में अंडलिं करें मोड़ाम देजो काईलो आंदो ल्यालो बास लखा अवे निकले से तुम आंदो आपड़े अन्ने पच्छी युदिष्टी राजाय की दुख दाबेली हाजर थाओ निकले से अला निकली ये वीडियावलो भाई कियो काईने एठी मुकी जे अपर नो खाई वे त्याने सू करूगी जो जेजे संकल पकरे नि थाए तपनी सिधी तो जो एकज अक्षई पात्र खुटे ज नहीं खुटे ज नहीं अन्य आ अक्षई पात्र नी वात एचे बाप कि जेना उपर इश्वर नो आशिरवाद होई जेना उपर येना गुरु नो आशिरवाद होई जेना उपर येना माबाप नो आशिरवाद होई येना जिवन माथी सूख ना बोजन कोई दी खुटे नहीं भाई हार पाड़े ना जिवनमा सुख सुख ने सुख आवे जो कोई ने राजी करया हुई युदिष्टी राजाय खाली सुरिय नाराणने प्रसन करया जे मागे ते हाजर थाई अने आ वात्तों में एटला मैटे किधी के तमने आजना जमाना प्रमाणे नी आइटम भी बारी निकले युदिष्टी रे संकल्प करयो के पाणी पूरी हाजर थाऊ शुरिय नाराणना पाड़े तो अने पच्छी छेले युदिष्टी रे संकल्प करयो के वड़ा पाणी आजर साब अब युदिष्टी नारा तम्हें खाईल्यों भूख लगी हो थाई वाला भक्त जनो वैश्यम पायन केचे के राजा जनमे जाई आरे ते युदिष्टीर ने सुन्दर मजानू अक्षय पात्र आईपूजे अने पच्छी युदिष्टीर राजाई प्रथम ब्रामनोंने भौजन करायो अने पच्छी भायोंने जमाईड़ा अने पच्छी पोते पोजन करूजे युदिष्टीर मने तमने शिखवाड़े के पेला अतीथी ने जमाड़ू पच्छी आपड़ा परिवार ने जमाड़ू अने पच्छी आपड़े जमाड़ू आबाजू दुत्राष्ट बहु दुखी हता येने विदूर ने बोलाएवा अने कहो कि मने कई सूख थाएवी वाद करी जेने कोकनू हरामनू लैली दूए ने हक नहीं आवी वाद याद राग जो तमे दुत्राष्ट ये पांडवनी संपती लैली दीशे लिधापची हक नहीं आवे अबव पाको नियम शे भाई जेने कोई पणनू हरामनू लैली दूएशे येने थोड़ाग दी आनन्द लाग शे पण अन्तियने सूख नहीं आवे तमे बेपांच भायू भेगा रेता हो अन्द भेगा रळता हो पन ध्यान राग जो जयारे नोखा थाओने त्यारे बधी संपती भाग मा मुकी दे जो येमा छी हेरवता नहीं हेरवेली संपती का दवा खाने जाशे अने का कोट मा जाशे अने का कोई भोग मा जाशे हारे मार गे काम मा नहीं आवे उन तो आमारी वाहली पेढ़ी नहीं केतो जाओ जीवन मा कोई दी अनिती नो घराम नो रूपियो नो आवा देता जो आखी जिनगी सुखी थाओ पिक्ष्या मागी न खाई लेओ पन कोई दी हराम नो खाओ बहु पाको आ सिदान वाहा सद्धाम नो संकल्प पन जाहर मा कऊश्वा वाहे वाला ने हुश्या तमारे जिम वाहे वाला ये ममारे आ सद्धाम द्वारा जिवात्मा ना आत्यंति कल्यान ना मोक्ष नु द्वार खुलू थाओ जो ये येवी एक्टिविटी सद्धाम द्वारा थावी जोए संस्कृतिनू रक्षन थाई, संस्कृतिनू पोशन थाई अने सारा सज्जन व्यक्तिव त्यार थाई येवु एमाथी कारिय थावू जोए दुत्राष्टने उंग नथी आवू थी जेने जेने हरामनू लिधुषनेने शांती नहीं होई रुपियाशे शांती नहीं होई विदूर ने बोलावीन केचेकूं शुकरू विदूर केचेक हजीप पांडवनू राज्यतमे पाच्छु आपी द्यो तुत्राष्टने इवाथ हारीनो लागी रिसायाने महलमा जता रेया आबाजू विदूर जी ने केचेक तारे जा जाओ या त्या जा विदूर जी पन जता रेया महलमा गयापची दुत्राष्टनेम थयू कि जो विदूर पांडवना पक्षमा भळशे तो अमारू वधारे अही थाशे एटले संजईने मोकिलोंने केचेक तमे विदूर ने पाचा बोला विलावो विदूर जी ने पाचा आयवा जानी दुरियो धनने उपाधी छै कि नईन कदाच दुरियो विदूर ना केवाथी मारापिता पांडवने राज्य पाच्चु दै देशे तो बोव नकामू थाशे अने ए समय संकट मा पड़ेला पांडवनी दशा जोई दुरियो धने विचार करयो कि अत्यारे उएना उपर चड़ाई करू अने पांडवने मारी ना करू ये समय व्यास भगवाने दिव्य द्रश्टी थी आ वात जानी अने व्यास प्रभू दुरियो धन पासे आयवाशे दुरियो धन ने रोकी लिदू व्यास जी दुरुष्ट्राष्ट ने जैन कि दू कि दुरियो धने छल कपट पुरुवक जुगार रमाडी पांडवो पासे थी बदू लईली दू छे पांडवो जुगार मा हायरा न थी पांडवो ने छल कपट करीन हरावामा आयवाशे अने भाई पांडवो ने जी दूख हायवो ने कि कुटुम भी जनो थी जायवो व्यास भगवान आज सिको मारीन केछे कि दुरियो धने छल पुरुवक जुगार माडवो ने हरावाशे दगो करेशे अन आ दुनियामा दगो घरना मान सोज करेशे पारका कोई दगो करवा नहीं आउता भायू भायू ने दगो करेशे पत्नी पती ने दगो करेशे पती पत्नी ने दगो करेशे तमें जरूर जोशो ने तो कोई पारका मान सो दुख देवा नहीं आउता मोस्टली घर नाज हाशे एक पत्नी ना पती नहीं हम भोग कहीं सेवा कर suburbs नहीं ज्यान राखे नहीं और एक डी भगवान पासी ना बेनोश नहीं पाशा है कडवा सोथन वरध करे कडवा चोथन वरध के पतीनी आवर्दा लांबी थाई पती नी आयूश लांबी थाई अतल, करवा चोठिनी वरत करे हुघ भगवान पास ए जहेन केशे के प्रभु आ आमें कडवा चोठिनी वरत करी तो यह अमारा पती लांबू एंप जीवता नधी ते भगवान के आ कडवा न चुछन वरत अशे ने, इस सत्युग मार्टे हतना तो मोन वरत लागता जाओ और पति ने Venus देता जाओ के पीवानु बंद करी दे यी पीवानु बंद करी इवरत लें तम्में मोन वरत राखा कंटाली ग्या हुए शो मानशु घर ना थी ते तम्में आम जो मारी पाए तो बहु मानशु आवे आपने हम थेक विचारे आ जिनगी केम काटिये शे येसी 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 वरे रोधडा यूटूब ना माध्यम थी कथा समरता भक्तों ने जये श्री श्वामी नारायम। मानव कल्यान माटे जीवन समर्पित करनार परम पुज्य सत्ष्री। जैमनी अम्रुद्वानी थी कितला ये लोको व्यसन मुक्त थाया चे। कितला ये परिवारु मा एक्तवधी छे। समाज मा प्रभु भक्ती, देश भक्ती, गुरु भक्ती, मात्रुप इत्रु भक्ती नो संचार थयो छे। आवी समाज ना कल्यान रुप कथा ना प्रचार प्रसार माते। तमारा जन्म दिवस मेरेज एनिवर्शरी पुणियती थी। अथ्वा कोई पन दिवसे डोनेशन आपी आप पुणिय कारियन सहभागी बनिये। यथा शक्ती दोनेशन आपवा माते संपर्क 9045 सत्तर हजार जै श्री स्वामिनारायन।